हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप? तो एक बार फिर से स्वागत है आपका। तो आज मेरे पास एक Mithai ka dabba रखा हुआ था, तो मैंने सोचा इसका कुछ बनाते हैं। तो मैंने इस तरह से fevicol लगा करके पहले इसको चिपकाया ताकि ये थोड़ा सा मजबूत हो जाए। बाकी का जो हिस्सा बचा गत्ते का, तो वो मैंने इस तरह से कटिंग करके नापतोल करी और फिर इसका रोल बनाया। रोल को मैंने टेप की मदद से चिपका लिया ताकि ये ईज़िली खुले ना और जो हम बना रहे हैं वो आसानी से बन भी जाए। तो मेरे पास ये कपड़ा रखा हुआ था, पहले मैंने इसकी ये लेस हटाई, उसके बाद मैं इसको डब्बे के ऊपर चिपकाने वाली थी। ये थोड़ा सा ख़राब हो रहा था पर कोई नहीं, आ, मैं इसको कट करके निकाल दूँगी। तो मैंने डब्बे के ऊपर fevicol लगाया और इस कपड़े को अच्छे से चिपका दिया और जो भी हिस्सा फालतू लग रहा था वो मैंने कट करके इसको निकाल दिया। इसके बाद में मैंने फिर fevicol लगाया और इस लेस को इसके ऊपर चिपका दिया ताकि इसका लुक थोड़ा सा अच्छा आए और जो कपड़ा हमारा ख़राब था वो भी उसमें हाइड हो जाए। फिर हमने जो वो रोल बनाए थे वो मैंने fevicol की मदद से उनको भी अंदर की तरफ चिपका दिया। फिर मुझे लगा ये थोड़ा हल्का लग रहा है, थोड़ा कुछ और भी इसमें लुक होना चाहिए, तो मैंने पेन से इसको थोड़ा सा सतिया वगैरह बनाया, इसको थोड़ा सा बना लिया था ताकि आसानी रहे कि हम क्या करना चाहते हैं। तो मैंने इस तरह से ये बनाया। फिर मेरे पास ये थ्री डी outliner रखे हुए थे, तो मैंने इसकी मदद से इनके ऊपर आउटलाइन करना स्टार्ट किया। तो अभी नाइट का टाइम हो रहा था तो मेरे पास फ़िलहाल ये दो ही थे और मैं इंतज़ार नहीं करना चाहती थी कि मैं मॉर्निंग का इंतज़ार करूँ, कुछ और कलर लेकर के आऊँ। सोचा इसी से बनाते हैं कि क्योंकि हमारे पास जो भी अवेलेबल है हम उसी से ही क्राफ्टिंग कर लेते हैं। तो हर चीज़ के लिए मार्केट में जाकर के पैसे खर्च करने की ज़रूरत नहीं होती है। तो मैंने ये कलश बनाया, सतिया बनाया और बाद में मैं इसको थोड़ा-थोड़ा सा इसको हैवी लुक देना चाह रही थी। तो मैं धीरे-धीरे इस प्रोसेस को कंप्लीट कर रही थी। करते-करते मुझे डेढ़ से दो घंटे लगे, बट ये फाइनली मेरा हो गया था। तो अब मैं जब थ्री डी outliner से इसमें आउटलाइन कर रही थी तो यार बहुत अच्छा लग रहा था, बहुत मज़ा आ रहा था और मैं उसको और थोड़ा-थोड़ा हैवी हैवी करती रही। फिर इसके बाद मुझे लगा कि शायद में थोड़ा सा स्टोन वर्क भी कर लेते हैं, क्योंकि स्टोन और नग लगने के बाद में किसी भी चीज़ का लुक जो होता है वो बहुत ही अच्छे से आता है। यहाँ मैंने फेविगम लगाई और उसकी मदद से ये मैं स्टोन चिपका रही हूँ ताकि वो फिर वो फेविगम लगाने से क्या होता है कि उसमें वो वाइट वाइट जो fevicol वगैरह लगाने के बाद दिखाई देता है, ये सब दिखाई नहीं देता। तो ये बीच में थोड़ा सा कपड़ा हल्का सा ख़राब दिखाई दे रहा था, तो वहाँ पर भी मैंने स्टोन चिपकाए और ये थ्री डी outliner की मदद से उसके चारों तरफ फूल बना दी ताकि जो ख़राब कपड़ा है वो भी हाइड हो जाए और इसमें लुक थोड़ा सा अच्छा आ जाए। तो इस तरह से फाइनल लुक इसका ये है। तो ये मैंने नवरात्रि के लिए माता रानी के लिए बनाई थी चौकी, क्योंकि मैं मार्केट में देख करके आई थी और उसको देखने के बाद मुझे लगा ये तो मैं घर पर भी बना सकती हूँ। तो आप मुझे बताइएगा कि आपको ये कैसी लगी और आपको अगर अच्छी लगी तो प्लीज़ कमेंट करके जय माता दी ज़रूर लिखें।